नमस्कार, मैं डॉक्टर संजीवनी शीतल टोंगसे संजीवन गर्भ संस्कार के इस युट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। प्रेगनेंसी के दौरान शिशु गर्भाशय के अंदर तरल पदार्थ से भरी हुई थैली में सुरक्षित होता है। इस तरल पदार्थ को amniotic fluid और थैली को amniotic sac हम कहते हैं। amniotic fluid पूरी गर्भावस्था में शिशु को विकसित होने के लिए मदद करता है। यह फ्लूइड यदि कोई कारणवश आपके पेट पर आघात लगता है या फिर पेट पर दबाव आता है तो ऐसे स्थिति में शिशु को चोट लगने से बचाता है तथा गर्भ में शिशु के फेफड़े और डाइजेस्टिव सिस्टम परिपक्व होने के लिए शिशु के मसल्स, बोन्स के डेवलपमेंट के लिए भी यह मदद करता है। उसे इन्फेक्शन से बचाता है और गर्भस्थ शिशु का तापमान एक समान बनाए रखता है। amniotic sac में शिशु यह द्रव निगलता है और पेशाब के रूप में बाहर निकालता है। जैसे जैसे गर्भावस्था आगे बढ़ती है, amniotic fluid की मात्रा भी बढ़ती है। 36 वीक्स की गर्भावस्था के आसपास यह फ्लूइड 800 से लेकर 1000 मिली इतने तक पहुंच जाता है और फिर 38 वीक्स के बाद बेबी के बर्थ के समय तक यह धीरे-धीरे कम होना शुरू होता है। जब amniotic fluid की मात्रा कम हो जाती है तो उसे ओलिगोहाइड्रामनियोस कहा जाता है और यदि यह फ्लूइड बढ़ जाता है तो इसे पॉलीहाइड्रामनियोस या हाइड्रामनियोस कहा जाता है। amniotic fluid की लेवल पता करने के लिए गर्भावस्था में नियमित सोनोग्राफी की जाती है। चलिए अब जानते हैं एमनियोटिक द्रव कम होने के क्या कारण हो सकते हैं। amniotic fluid का कम होना इसका निश्चित कोई कारण बताना मुश्किल होता है, जबकि यदि सैक लीक हो रही है तो amniotic fluid का कम होना यह आम कारण होता है। इसके अलावा यदि डिलीवरी की डेट निकल चुकी है तो यह भी एक कारण होता है amniotic fluid कम होने का। प्लासेंटल इंसफिशिएंसी यानी प्लासेंटा की कोई समस्या, जैसे गर्भवती को यदि हाई ब्लड प्रेशर है, प्री इक्लैम्पसिया या जेस्टेशनल डायबिटीज़ होने के कारण भी इसका लेवल यानी amniotic fluid का जो लेवल है वो कम ज़्यादा हो सकता है। इसके अलावा यदि आपके शिशु को अनुवांशिक कुछ समस्या है या फिर आप कुछ दवाइयाँ ले रही है तो कुछ दवाइयाँ amniotic fluid के लेवल को भी प्रभावित कर सकती है। अब देखते हैं यदि amniotic fluid का लेवल कम हो जाता है तो उससे शिशु पर क्या असर पड़ता है। यदि amniotic fluid लेवल कम हो जाता है तो शिशु के विकास में समस्या आ सकती है। गर्भावस्था के पहली और दूसरी तिमाही में यदि amniotic fluid कम हो जाता है तो इससे अबॉर्शन के चांसेस बढ़ जाते हैं।